नमस्कार धाकर लाइड नोस में आपका स्वागत है जो रखे आपको हर कबर से अपटेट इस वक्त हम मौजुद हैं जालावार जालरा पाटन में जहां रामकुंड बाला जी केदार नाध्धाम में और बरसात का मौसम है और आएगर आप पहली बार इस चेनल पर आएं तो स सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और वीडियो को अधिक साधिक शेयर कीजिएगा तो चलिए आपको मापको दिखाते हैं आज केदार नाध्धाम जो कि इस तरफ हैं और बीच में खाल है और उस तरफ प्रसिद्ध रामकुंड बाला जी का इस्थान है आई एम आपको एक बहुत प्यारा सा गार्डन यहां पर बना हुआ है आप देख सकते हैं यह वो गार्डन है जो गर्मी के समय में भी काफी लोगों को सुकुन देता है और बारसाथ के समय का एक बहुत सुन्दर वियंगा प्रिश्च और केदार नाध्धाम का इस्थान है तो चुकि यह यहां पर माता है बहन है शिव जी का इस्थान है बजन किर्दन काफी समय तक लगाता है यहां पर चलता रहता है हम सीधा अंदर प्रिवेश्च करेंगे आईए हो ध्याँ प्रिवेश्च करेंगे बड़ा प्रिवा प्रिवेश्च करीमीआगे हमने रहे हमों सुण हमाने हम खर्शान है प्रिवेश्च करेंगे हम दोली टुन है हम região अन्रे टेंगे इसके समय हो आबनके चीदान कानी हम अन्रें कि नजदी की गाओं परते खड़ी से हमारे साथ में एक भाइसा मोजूद है राम प्रसाद जी नागर आयरवेदीक डक्टर साब इन से थोड़ा सा इस इस्थान के बारे में जानना चाहेंगे और अभी लगातार दो तीन दिन से जो बारिश हो रही है क्या कुछ कहेंगे वाइस राम साथ सवगत आपका जी वाइसा इस इस इस्थान के बारे में क्या कुछ कहेंगे लगातार दो तीन दिन से थो तेज बारिश हो रही है उसको लेकर और इस इस्थान का जो दिर्श्चि बन रहा है लगातार यहाँ पर लोग देखने के लिए आ रहे हैं क्या कुछ कहेंगे यह बहुत बोट बोट इलर्ट जाहिए का रखा है जे शांती से दूरी रहे हैं शांती माया रखें और दूर रहें यह बहुत महत्तोपुन जानकारी दी है Thank you so much हम आपको वो दृष्टी दिखाना चाहेंगे जो लगातार सोशल मीडिया पे काफी ज़्यादा प्रचलित हो रहा है दो दिन से नस्दिक से दिखाने का प्रियास करेंगे आपको चिकिस प्रकार से पानी जो है बिलकुल उस जो छोटी सी पुलिया बनी हुई है स्क्रीन पर सामने देख रहे हैं जो मंदीर है रामकुंद बाला जी का है और सामने रम मंदीर है और झहां से हमझे कव्रे Install रहे रहे हैं तह सकते हैं कंदार Midश जह रुबो और ने उसके पानी आप देख सकते हैं यहाँप यह की जादा है यहां पर बिलकुल पानी बहता है लेकिन अभी हालाद इतने खराब हो चुके हैं कि कहिने कहीं यह आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी हाल में यह जो पेड़ है यह भैकर आया है कहीं आगे से तो पानी काफी जादा है तो कि सभी बांध नदियां और फ्लो इस वक्त जा रहे हैं और अभी जिस प्रसिद्ध मंदिर हैं और इस मंदिर में रात को और सुबह तक भी काफी तेज कहीं ने कहीं पानी जा रहा था और जो हनुआन जी का इस्थान है रामकुण वाला जी का लगबग लगबग जो उनकी मुर्ती हैं वो पूरी की पूरी पानी के अंदर समाहित हो चुकी थी थोड़ा बहुत कुछ पार्ट कुछ समय तक दिखा तो इस प्रकार से पानी काफी तेज गती से यहाँ पर आ रहा है और कहा जा रहा है कि पहले से फिर भी पानी यहाँ पर कम हो चुका है च्योंकि यहाँ पर आगे हम अगर आपको दिखाना चाहेंगे इस तरफ तो यहाँ और एक पुल बना हुआ है चोटा सा यह आप देख सकते हैं उसका कुछ भाग है जो इस पुल के उपर पानी था लेकिन अब इस पुल के बिलकुल नीचे से पानी जा रहा है तो पहले से इस्तिती थोड़ी सुद्री है लेकिन फिर भी विशेश निवेदन धाकर लाइन उ केदारनाध धाम जो की काफी आसपास के शेतर में प्रचलित हो चुका है और आसपास ही नहीं दूर दूर से भी लोग काफी यहां पर देखने के लिए दर्शन करने के लिए आते हैं और जहलाबान का तो इससा पहला मंदिर है जो केदारनाध धाम के नाम से काफी लोगों छर्चित हो रहा है यहांपे भी काफी सारे युवाशाति आप देख सकते हैं गूमने के Лिए आए हैं ऑर ठोड़वात करते हैं कहां से यह पूरी टिम टितरवासा से हैं अब मताएं आपका नाम कि शिवराज आपका विपब नागर आपका प्र tied क्या बाते तो यह सभी योवासती तरवसते हैं और नागर बया शायद में जानते हो शायद थांक्यू बया तो आप देख सकते हैं बहुत ही सुन्दर नजारा है यह केदारनाथ धामका और रामकुंड बालाजी का तो दर्शकों आपको धकर लाइन्यूस का हमारा आज का यह विशेश कवरेज कैसा लगा अपनी राय जरूर दें और जिससे की हमें होसला मिल सके और पहली बार अगर चेनल पर आये हैं तो सब्सक्राइब करके अपडेट पाने के लिए हमें अपना प्यार जरूर दें एक ब रखरकाओ भी बहुत ही अच्छी तरीके से की जाती हैं यह बहुत जरूरी है कि हम किसी भी जगे पर रहते हैं तो उसकी रखरकाओ सावधानी के साथ की जाए समिती में कहिने के यहां पर एक तार्तमिता देखने को मिलती है और समिती का बहुत बड़ा योगदान इस पू वीडियो का एंड करना चाहेंगे तो अब राट दिया को पानी से अब एक बैठे वे यहां पर जो इस्थानी निवासी हैं इन से बात करते हैं और जानते हैं भी आपका शुब नाम राहूल जी कहां से कन्वाडी से दो-तीन दिन से काफी तेज वारिश चल रही है क्या कुछ कहेंगे इस पूरे शेतर के वारे में और जो माहूल बना हुआ है यहां पर पहले रामकुंड बाला जी जो की फ्रसिद्ध और फेमस जगे अब दूसरा केदार नाध्धाम भी मतलब सोने पर सुहागा क्या कुछ कहेंगे केदार नाध्धाम के इस्थान के बारे में सुबह करीबन चार बजे चार फिट फानी था तो मेरे क्याल से आप भी यहीं पर सेवा देते हैं पिल्कुल निश्चित रूप से बहुत बढ़िया अच्छा सोभावे बहिया का बात करके अच्छा लगा और आप देख सकते हैं यहां पर हम आपको उपर से व्यू दिखा करना चाहेंगे कि इस प्रकार का द्रिश्च बनता है अगर हम बात करें अभी कुछ समय पहले कि जो सावन का महीना चल रहा था उसमें तो यहां पर बिल्कुल जो भगते हैं उनको कहने कहीं पेर रखने की तक जगे नहीं होती है क्योंकि सावन के महीने में काफी जादा ल आप देख सकते हैं यहां पर किस प्रकार से कोई भी रस्ते आते जाते हुए घूमने के उदेश इस से भाई बंदू यहां पर पहुचते हैं त्यूंकि बिल्कुल में रोड़ पर किनारे पर बसा हुआई है यह शानदार केदारनाधधाम मंदीर है आप देख सकते हैं याँ पर एक तरफ कौने में किस प्रकार से नारी शक्ती बैट कर और केदार नादाम के इस्थान पर भजनों का आनंद ले रही है और बहुत ही सुन्दर और आने वाले समय में ये मंदीर और बहतर बनके उभरेगा और लोगों के भगतों के लिए जो निकलते हैं याँ पर उनके लिए भी आने वाले समय में एक चर्चा का विश्य बनेगा और अभी से लगभग ये दो-तीन-चार सालों में ही इतना तेजी से ये इस्थान चर्चा का विश्य बना हुआ है और उम्मित करते हैं कि आने वाले समय में और बहतर बनकर उपरेगा जिससे कि हम आपके लिए अगली वीडियो बहतर तरीके से लेकर आ सकें और कोई भी कमेंड फिडवेग अगर आप देना चाहते हैं तो आप कमेंड बोक्स में अपने आइडियाज अपने फिडवेग दे सकते हैं लाइक कमेंड करके शेर जरू कीज़ेगा भोले के वासे इस कवरेज को अधिक से दिक शेर करें जिससे की केदार नाधाम के बारे में रामकुंड बाला जी के बारे में लोगों को अधिक से दिक जानकारी हो सके तो बनारी आपके अपने न्यूस चैनल धाकर लाई न्यूस के साथ जो रखे आपको हर खबर से अपडेट धनिवात जैहिन वंदे मात्रम